नमस्ते मेडिकोस, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे रेबीज़ की वैक्सीन के बारे में। मेरे पास ये जीएसके कंपनी की रेबीज़ की वैक्सीन है जिसका नाम है राबीपुर, जिसकी एमआरपी तीन सौ छत्तीस रुपये के लगभग होती है। राबीपुर के नाम से ये वैक्सीन होती है। बात करें कंटेंट की तो इस रेबीज़ की वैक्सीन में इनएक्टिव फॉर्म में रेबीज़ के वायरस होते हैं। कुछ इस तरीके की पैकेजिंग में मार्केट में अवेलेबल रहता है। मैं आपको खोल कर दिखाता हूँ। ये आप देख सकते हैं, इसमें एक ये रेबीज़ का एम्पुल होता है, रेबीज़ की वैक्सीन होती है। ये कुछ इस तरीके की होती है। गैलिस गैलेक्सो स्मिथ किंग कंपनी की बनाई हुई वैक्सीन है मेरे पास। जूम करते हैं इस पर। कुछ इस तरीके की वैक्सीन होती है। और साथ ही साथ इसके कंटेंट की बात करें तो इसमें एक स्टराइल वाटर होता है, एक एम एल का ये वाटर होता है जो इस वैक्सीन में मिलाया जाता है। साथ ही साथ इसमें एक ये सिरिंज भी होती है जो इसे इंजेक्ट करने के लिए दी जाती है। पूरा फुल पैकेज तैयार आता है कंपनी की तरफ से। गैलेक्सो स्मिथ किंग कंपनी का प्रोडक्ट है। तो आज की इस वीडियो में हम इसी रेबीज़ की वैक्सीन के बारे में बात करेंगे कि क्या होता है इसका यूज़, किस तरीके से बनाई जाती है, किस तरीके के मरीज़ों में ये लगाई जाती है, सभी चीज़ों के बारे में आज हम बात करेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप इस वीडियो पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और आप चैनल को शेयर भी कर सकते हैं अपने दोस्तों के संग जिन्हें भी इस तरह की वीडियो की ज़रूरत हो। तो बात करते हैं इसकी कंटेंट की। तो इसमें जो देख सकते हैं आप, ये ड्राई फॉर्म में है, मेरे पास पाउडर फॉर्म में ये वैक्सीन है, जिसके अंदर एक्टिव इन एक्टिव फॉर्म में जो होता है रेबीज़ के वायरस होते हैं, जिसे बीटा प्रोपायोलैक्टोन की मदद से इनएक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट किया जाता है। सिंगल डोज होती है, ये जो होती है सिंगल डोज है। वन एम एल स्टराइल वाटर में डिज़ोल्व करके इसको डाइल्यूट करके I am इसे वन एम एल में डिज़ोल्व करके I am injection के रूप में दिया जा सकता है, इंट्रामस्कुलर दिया जाता है। तो इसको देने की सबसे बेस्ट साइट जो होती है वो डेल्टॉइड्स में होती है, यानी हाथ में जो होती है, हमारे हाथ में डेल्टॉइड्स मसल्स में सबसे बेस्ट माना जाता है इसको लगाना। ये वहाँ अच्छा काम करता है और अडल्ट पेशेंट में डेल्टॉइड्स में ही लगाया जाता है और वहीं सबसे अच्छा काम करता है। ये ग्लूटेस मसल्स में या फिर आपकी कूल्हे की मसल में लगाने पर इतना इफ़ेक्टिव शो नहीं होता है, इतना इफ़ेक्ट नहीं शो करता है, तो इसे डेल्टॉइड की मसल में ही लगाया जाता है। पोटेंसी की बात करें तो इसमें 2.5 इंटरनेशनल यूनिट होती हैं। स्टोरेज की बात करें तो दो टू डिग्री सेल्सियस से लेके एट डिग्री सेल्सियस तक इसको स्टोर किया जा सकता है, लेकिन इसको फ्रीज़ नहीं करना होता है, इसे ज़माना नहीं होता है। दो दो डिग्री डिग्री से लेकर आठ डिग्री तक के टेम्परेचर पे इसे हम आ, रख सकते हैं। रेबीज़ वैक्सीन की अगर हम थोड़ी सी डिटेल में डिस्क्रिप्शन की बात करें तो रेबीज़ वैक्सीन जो होता है कि एक्टिव इम्यूनाइजेशन इम्यूनाइजेशन एजेंट होता है, जिसका उपयोग इन्फेक्शन को प्रिवेंट करने के लिए किया जाता है, इन्फेक्शन के बचाव के लिए किया जा सकता है। ये दो तरीके के लिए, दो तरीके से प्रयोग किया जा सकता है। एक तो होता है पोस्ट एक्सपोज़र और दूसरा होता है प्री एक्सपोज़र। तो पोस्ट एक्सपोज़र में जो होता है, किसी भी एनिमल जो सस्पेक्टेड होता है, जिसे हमें लगता है इसे रेबीज़ है, कोई भी हमारा डॉग हो सकता है, कैट हो सकती है, या फिर कोई भी अलग जानवर हो सकता है, वाइल्ड एनिमल हो सकता है, और साथ ही साथ कोई भी हमारा पेट एनिमल भी हो सकता है, जैसे हमें लगता है कि ये रेबीज़ का शिकार हो सकता है, तो उसके प्रिकॉशन के लिए हम जो उसे काटने के बाद, उसकी बाइट करने के बाद, उसका स्क्रैच करने के बाद, उसकी लिकिंग करने के बाद हम प्रिकॉशन के तौर पर लगाते हैं। तो ये सब हमारे पोस्ट एक्सपोज़र में आते हैं, यानी किसी भी हमारा जब किसी भी वाइल्ड एनिमल से एनकाउंटर होता है, उसके द्वारा काटे जाने पर, उसके द्वारा स्क्रैच करने पर, तो ऐसी कंडीशन में प्रिवेंशन के लिए रेबीज़ का इंजेक्शन लगाया जाता है। और दूसरी कंडीशन आती है प्री एक्सपोज़र। वह सभी लोग जो एनिमल हैंडलिंग में रहते हैं या एनिमल कंट्रोल होते हैं या फिर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में काम करते हैं, या फिर कोई भी ऐसे लोग जिनका सामना रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जंगली जानवरों से होता रहता है, तो ऐसे लोगों को रेबीज़ का इंजेक्शन की जो डोज़ होती है, इसका जो कोर्स होता है वो अवश्य किया जाना चाहिए। इसके अब अगर हम डोज़ की बात करें कि किस किस तरीके से इसके डोज़ रहती है, तो इसका जो डोज़ का टाइम पीरियड रहता है वह रहता है पहला zero three seven four two twenty eight. ये इसका एक टाइम साइकिल होता है, यानी कि इसका क्या मतलब होता है, ज़ीरो से हमारा मतलब वो होता है जिस दिन हमें पहली बार किसी भी डॉग ने या फिर किसी भी एनिमल ने, वाइल्ड एनिमल ने अगर हमें बाइट किया है और बाइट किया है, उसने हमें काटा है, स्क्रैच करा है, जिस दिन हम पहली बार ये डोज लगाते हैं वो हमारा डे ज़ीरो के अंदर काउंट होता है। डे ज़ीरो से लेकर उसका दो दिन का गैप लेकर तीसरे दिन हमें दूसरी डोज लगती है वन एम एल, ठीक है। फिर हमारा जो डे ज़ीरो से लेकिन डे ज़ीरो से सातवें दिन इसका फिर एक डोज और लगता है। साथ ही साथ फिर ज़ीरो डे से यानी पहले दिन जिस दिन हमने इंजेक्शन लगवाया था उससे चौदह दिन बाद फिर हमारे एक इंजेक्शन और लगता है। फिर उसके बाद हमारा एक अट्ठाईसवें दिन इंजेक्शन लगता है, यानी कि एक पहले दिन जिस दिन हमें किसी डॉग ने काटा है उसके तीसरे दिन, फिर सातवें दिन, फिर चौदहवें दिन, फिर अट्ठाईसवें दिन, इस तरीके से हमारे ये इंजेक्शन का कोर्स होता है। तो ये दो तरीके से रेबीज़ की ये तैयार किया जाता है। रेबीज़ का इंजेक्शन दो मेथड से तैयार किया जाता है। इसमें एक तो पहला होता है टिश्यू कल्चर, दूसरा होता है हमारा एम्ब्रियो, एम्ब्रियोजेनिक तरीके से जो एग के जो होता है उसके एम्ब्रियो से तैयार किया जाता है। तो दो तरीके होते हैं, दो मेथड होते हैं इसको तैयार करने के, तो ज़्यादा डिटेल में नहीं जाते हैं। तो यही सब बेसिक जानकारी हैं इस वैक्सीन के बारे में। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, जानकारी पूर्ण लगी है, तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आप चाहें तो वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं। इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए चैनल से जुड़े रहें। धन्यवाद।